बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम हेयर लाइन पे बात करेंगे। एक क्लाइंट ने क्वेश्चन किया है कि क्या मैं आपके क्लिनिक में आ, अपने मर्ज़ी से अपना हेयर लाइन डिज़ाइन करवा सकता हूँ या नहीं। बिल्कुल बहुत ही वैलिड क्वेश्चन है। हेयर लाइन के बारे में मेरे कई वीडियोज़ है मेरे चैनल पे, अगर आप डाउन स्क्रॉल करें तो आपको बहुत सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे। हेयर लाइन जो है आ, वो जो है ना इंसान के फेस और हाइट के मुताबिक और डोनर के मुताबिक मैं रखता हूँ। लेट से किसी का बहुत बड़ा सर है, डोनर साइड बहुत कम है और वो चाहते हैं कि मेरे इधर थोड़े बाल आ जाए, तो उसके में तो आपने ज़ाहिर हेयर लाइन ऊपर रख के फिर यहाँ तक कवर होगा। अगर आप हेयर लाइन इधर रखेंगे तो ज़ाहिर है ये वाला एरिया कवर हो जाएगा, पीछे रह जाएगा। लेकिन अक्सर मैं डोनर को देखता भी नहीं हूँ। हेयर लाइन जो है वो नेचुरली जो है ना फेशियल प्रोपोर्शन के मुताबिक डिज़ाइन करना चाहिए। लेट से कि आपका ये सात है और ये भी सात है तो सेवन सेंटीमीटर पे आपका हेयर लाइन होना चाहिए। लेट से आपका ये सिक्स पॉइंट फाइव है, ये भी सिक्स पॉइंट फाइव है, तो सिक्स पॉइंट फाइव आइडियल फेस के ये फीचर होनी चाहिए कि आपके फेशियल प्रोपोर्शन। हमारे फेसेस अक्सर आइडियल नहीं होते तो हम एवरेज पे लेते हैं। लेट से ये सात है और ये पाँच है तो हम जमा करके बारह, बारह को हाफ करके सिक्स, तो सिक्स पे आपका हेयर लाइन होना चाहिए। तो हेयर लाइन आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी मुझे डिज़ाइन करके दे सकते हो और वहाँ से मैं बना लूँगा। लेकिन जो हेयर लाइन मैं डिज़ाइन करके दूंगा उसकी मेरी गारंटी होगी कि वो नेचुरल होगा, कोई बोलेगा नहीं कि ये गलत है। हाँ अलबत्ता लोग कहते हैं कि ऊंचा है, क्योंकि आम लोगों को पता नहीं होता कि हेयर लाइन कहाँ पे होना चाहिए। हेयर लाइन जो आपका बचपन से वो भी नहीं होता है, जो हम बनाते वो न्यू हेयर लाइन होता है, वो फेस के मुताबिक रखते हैं। मेरे कई ऐसे मरीज़, यानी महीने में एक दो या तीन केसेस ज़रूर ऐसे करता हूँ कि मरीज़ अपने मर्ज़ी से लाइन बना के खींच लेता है और उसी पे बना लगा कहते लगा के दे दो, तो मैं लगा लेता हूँ। लेकिन एक बात होती है, उससे लिख के ले लेता हूँ कि मैंने अपना हेयर लाइन अपनी मर्ज़ी से डिज़ाइन करवाया है डॉक्टर हबीब पे, इसको कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी, कल अच्छा लगे या बुरा लगे। तो हेयर लाइन जो है ना, क्योंकि फोरहेड पे अगर आप एक बार बाल लगाएंगे ना गलत जगह पे तो वो कभी ख़त्म नहीं होते। हाँ अगर एक जगह पे बाल नहीं है तो वहाँ पे बाल लगाना बहुत आसान है। तो इसी वजह से मैं कहता हूँ जूनियर डॉक्टर्स को भी कि अगर आपको हेयर लाइन की समझ में नहीं है तो ऊंचा रख दे। अगर ऊंचा ख़राब लगे कल कोई ठीक कर देगा या आप सीनियर होके ठीक कर देंगे, नीचे ले आएंगे। लेकिन अगर आपने नीचे रखा और ठीक नहीं हो तो वो कभी ठीक नहीं होते। मैंने अभी रिसेंटली एक केस किया है कि एक बंदे ने बिल्कुल ऐसे हेयर लाइन डिज़ाइन करके दे दिया और लिख के दे दिया। फिर शीशे में मोबाइल के कैमरे में मेरा हाथ देख रहा था जब मैं बना रहा था, वो मुझे कह रहा था कि बिल्कुल सीधा इस लाइन पे आपने बाल लगाने, यानी जो हम नेचुरलनेस देते हैं कि उसको जीग जाग करके या इधर उधर करके ना लगाते, उसके लिए भी नहीं छोड़ा। कहते नहीं बिल्कुल सीधा टू फिंगर फोरहेड को छोड़ दिया। लेकिन उससे स्ट्रांगली मैंने वीडियो भी रिकॉर्ड की, उससे स्टेटमेंट ले लिया कि ये मैं अपने मर्द, क्योंकि यही बंदा फिर अगले साल के बाद मार्केट में मुझे बदनाम करेगा कि ये डॉक्टर हबीब से करवाया है। और अक्सर लोगों को मैं अगर बना के भी देता हूँ तो उसको यही प्रॉमिस लेता हूँ कि आपका लाइन आपके मर्ज़ी के मुताबिक है, लेकिन ये गलत है, लेकिन ये आपकी प्रॉमिस होगी, कल ये किसी को नहीं कहेंगे कि डॉक्टर हबीब से ट्रांसप्लांट कराया है। तो हेयर लाइन की ये बात हो गई कि अगर मेरी मर्ज़ी से हो तो मेरी गारंटी होगी कि ये नेचुरल होगा, कोई नहीं पहचान सकेगा कि ये ट्रांसप्लांट है। अगर आपकी मर्ज़ी से हो तो कल अच्छा लगे या बुरा लगे तो उसकी ज़िम्मेदार भी आप खुद होंगे। मैं हमेशा मरीज़ों को कहता हूँ कि देखो ये नेचुरल होना चाहिए, पता ना चले कि ये ट्रांसप्लांट है। तो एक दिन एक मरीज़ ने क्या जवाब दिया, सर फिर मैं इतने पैसे क्यों खर्च कर रहा हूँ कि लोगों को पता भी ना चले कि मैंने बाल लगाए हुए हैं। तो मैंने कहा ठीक है चलो आपकी मर्ज़ी पे बना लेते हैं। Thank you for watching, अल्लाह हाफिज़।